बालीगाड वन शेत्र के अंतरगत ग्राम चौना में तार में फसने से मादा गुलदार की मौध हो गई है वन विभाग ने गुलदार के शव का पोस्ट माटम कर उसे जला कर नश्ट कर दिया है प्रभागी वन अधिकारी मयंक शेकर जा ने बताया कि सुबस साथ बजे उन्हें जानकारी मिली कि छोना गाउं में खेत के तार में गुलदार उलज गया है तथा वो भागने के लिए छट पटा रहा है रेंजर के नेत्रतु में गुलदार का दो घंटे तक रैस्क्यू किया गया गुलदार को ट्रेंकोलाइज कर उसे पिजरे में तो डाल दिया गया था लेकिन वन विभा कार्यालाई लाने तक उसकी मौत हो गई डॉक्टरों ने बताया कि तार में उलजने के कारण मादा गुल्दार पहले ही काफी खायल हो गी थी तो हालकि रेस्क्यू तो हम लोग कर पाई लेकिन रेस्क्यू करने के पश्चाथ फिर उसकी ट्रांसेट के तौरान उम्रती होगी हम लोग उसका पोस्ट मॉटम करवाएंगे उसके बाद उसके कारण का पता चलेगा एक फीमेल गुल्दार है करीब एक से डिर साल की आराउंड उसकी उम्र रही होगी और किस कारण से भसी क्या हुआ वो उसकी तफ्तीश वगएर हम लोग की जारी रहेगी इंवेस्टिगेशन हम लोग उसमें करवाएंगे और फिर जैसे प्रोग्रेस होता है आपको सुचता है CCN News के लिए हिमान सुजोशी के साथ सुरेच पांडे की रिपोर्ट